Hello everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। आज मैं लाई हूं sweet potato यानी शकरकंद की बहुत ही ज़्यादा न्यू रेसिपी। तो शकरकंद की आज मैं आपसे दो रेसिपी शेयर करूंगी, दोनों ही बहुत ही ज़्यादा यूनिक हैं और शायद ही आपने कभी इस तरह से बना के खाया हो। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें क्योंकि हर रोज़ ऐसी ही वीडियो आपको मिलेंगी। तो चलिए इस यूनिक रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने शकरकंद को धो लिया है अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए मैंने चार शकरकंद लिए हैं, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और इन्हें हम इस तरह से पील कर लेंगे। तो आप चाहें तो आप इसे पीलर से भी पील कर सकते हैं या फिर आप नाइफ़ से भी इसे छील सकते हैं। दोनों साइड को कट कर देना है किनारों को। अब हम इसे छील लेंगे। तो देखिए मैंने छील लिया है। अब जो हमारी शकरकंद है ये काली पड़ जाएंगी, तो इससे पहले हम इन्हें अच्छे से धुल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे धुल लिया है और दोनों तरफ का पार्ट निकाल देना है। अब हमें लेना है एक ग्रेटर। तो ग्रेटर आप मीडियम वाला लें। तो देखिए इससे बहुत छोटे छोटे से लच्छे निकलते हैं, तो हमें ये वाला नहीं लेना है, हम लेंगे ये वाला। तो मीडियम वाला हमें लेना है और इस तरह से हम इसे ग्रेट कर लेंगे। देखिए इस तरह से जो लच्छे हैं बहुत ज़्यादा मोटे या बहुत ज़्यादा पतले नहीं होने चाहिए। अब हमें आगे का प्रोसेस बहुत ही जल्दी करना है। तो यहाँ पे देखिए हम इसको एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं, क्योंकि शकरकंद भी आलू के जैसे ही होती है। थोड़ा सा आप इसे छोड़ देंगे तो ये काली पड़ जाएगी, तो ये काली ना पड़े इसलिए हम आगे का प्रोसेस बहुत ही जल्दी जल्दी करेंगे। तो अभी हमें लेना है यहाँ पे आधा कप बेसन। तो चार शकरकंद छोटी छोटी थी, उसके लिए मैंने आधा कप लिया है बेसन। आपकी अगर बड़ी शकरकंदें हैं तो आप बेसन थोड़ा ज़्यादा लें। तो जो मेरे पास क्वान्टिटी है मैं उसके हिसाब से बता रही हूँ आपको। तो उसके हिसाब से मैंने आधा कप बेसन लिया है। आप चाहें तो आधा कप मैदा भी ले सकते हैं। अब हम इसमें मसाले डालेंगे, जैसे रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर और जीरा, साथ ही जीरा पाउडर और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। मसाले आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम डालेंगे इसमें दो ग्रीन चिली कट करके, साथ ही कसूरी मेथी एक चम्मच। तो कसूरी मेथी को क्रश करके डालें। तो कसूरी मेथी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स। तो अब हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। साथ ही हम यहाँ पे दो चम्मच पानी डालेंगे। आप ध्यान रखें पानी बहुत ज़्यादा ना डालें, क्योंकि जो हमारी शकरकंद होती है उसमें भी मॉइस्चर होता है। तो पहले हमें इसे इसी तरह से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे दो चम्मच ही पानी देखिए मैंने डाला है और इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो आप ध्यान रखें जो हमारा ये मिक्सचर है पतला ना होने पाए, तो इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। देखिए इस तरह से। अब हम इसे रख देंगे करीब दो मिनट के लिए रेस्ट करने।
तो दो मिनट हो चुके हैं और अब हम इसमें डालेंगे ये किशमिश। तो ये किशमिश कैसे डालनी है वो भी मैं आपको बताती हूँ, ऐसे नहीं डालेंगे। तो हमें यहाँ पे देखिए इसको इस तरह से पहले मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे दो मिनट में थोड़ा सा गीला हुआ है तो इसीलिए पानी को आप दो ही चम्मच डालें, ज़्यादा ना डालें। अब देखिए नींबू के साइज़ का हम इसका मिक्सचर लेंगे और यहाँ पे हम बीच में होल करेंगे उंगली से और अब हम इसमें रख देंगे किशमिश। इसको हम इस तरह से बॉल बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमें इसी तरह से इसकी बॉल बना लेनी है। आप चाहें तो आप यहाँ पे किशमिश की जगह काजू भी रख सकते हैं। तो एक काजू के दो पीस कर लीजिए, दो या तीन, और उसे भी इस तरह से आप इसमें स्टफ़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने ये अपनी बॉल बना ली है। तो इसी तरह से हम अपनी सारी बॉल बना लेंगे। फ्रेंड्स, किशमिश और काजू दोनों ऑप्शनल हैं। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसमें स्टफ़ करें, नहीं तो आप इन्हें प्लेन ही बना सकते हैं। तो देखिए हमारी सारी बॉल्स बन के तैयार हैं। तो आगे का प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा मेन है, तो आप वो ज़रूर देखें। तो यहाँ पे अब हम इन्हें करेंगे कुक। तो कुक कैसे करना है वो भी देख लेते हैं। तो चलिए इन्हें कुक करते हैं। तो देखिए पैन में मैंने ऑयल गरम कर लिया है और ऑयल बहुत ज़्यादा आपको नहीं लेना है। इस तरह से आप लें कि हमारा जो बॉल है आधी डिप हो जाए। तो देखिए ये मैंने इतनी सारी इसमें ऐड कर दी हैं और मैंने आधी बचा ली हैं। और जब हमारा एक बैच इस तरह से फ्राई हो जाएगा हम इसे टर्न कर देंगे। उसके बाद हम इसमें अपना दूसरा बैच भी डाल सकते हैं, लेकिन एक साथ सारी बॉल आप इसमें ना डालें। और हीट को आप यहाँ पे लो टू मीडियम रखें, लो भी रख सकते हैं लेकिन हाई या फिर हाई मीडियम ना रखें। और देखिए जब हमारी बॉल्स इस तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगी तब हम इन्हें निकाल लेंगे। और इन्हें अच्छे से कुक होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये अच्छे से नहीं कुक होंगी तो अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो इन्हें हमें लो टू मीडियम हीट पे धीरे धीरे सेकना है। और देखिए हमारी बॉल्स एकदम फ्राई होकर तैयार हैं। तो देखिए मैंने सेम पैन ले लिया है और मैंने ऑयल सारा निकाल दिया है, इसमें मैंने अलग से ऑयल डाला है। तो उसमें डाल देंगे हम जीरा, एक तेज़पत्ता को तोड़ के डाला है, साथ ही एक मैंने डाली है सूखी लाल मिर्च तोड़ के। और लिया है मैंने एक प्याज इस तरह से बड़े साइज़ का। तो इसके साथ ही हम ऐड करेंगे यहाँ पे छः से सात लहसुन की कलियाँ, साथ ही एक छोटा टुकड़ा अदरक का। देखिए तो इन्हें भी हम फ्राई कर लेते हैं। तो इन सारी चीज़ों को हम फ्राई करेंगे थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक, क्योंकि इनका हमें कलर चेंज नहीं करना है। तो देखिए जब प्याज और लहसुन थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे तब हम इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर ऐड करेंगे, रफली चॉप किया हुआ। और अब हम इसको भी फ्राई करेंगे और यहाँ पे हम थोड़ा नमक भी ऐड कर देंगे ताकि टमाटर हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। साथ ही हम यहाँ पे चौथाई छोटा चम्मच ऐड करेंगे हल्दी पाउडर और साथ ही मैं यहाँ पे करीब चौथाई छोटा चम्मच ऐड करूँगी धनिया पाउडर। तो अब हम इसे कुक कर लेंगे। आप चाहें तो इन्हें ढक के भी पका सकते हैं।
देखिए, इसे मैंने खुला ही पकाया है और टमाटर भी हमारा सॉफ्ट हो गया है। मसाले अच्छे से कुक हो गए हैं। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और इस मसालों को हम निकाल लेंगे एक प्लेट में ताकि ये अच्छे से ठंडे हो सकें। तो देखिए, मैंने इन्हें प्लेट में निकाल लिया है। इसके बाद हम इन्हें पीस लेते हैं। तो अभी देखिए, यहाँ पे मैंने लिया है एक पैन। पैन में मैं डालूँगी करीब तीन चम्मच ऑयल। तो मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है। आप जो भी ऑयल खाते हैं ले सकते हैं। तो देखिए, जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे चौथाई छोटा चम्मच जीरा और जीरे को क्रैकल होने देंगे ताकि इसमें अच्छे से खुशबू आ सके। और साथ में ही हम गरम तेल में ऐड करेंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर। करीब मैंने आधा छोटा चम्मच लिया है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। अब हम डाल देंगे अपना पिसा हुआ मसाला और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे हीट को आप लो कर दें क्योंकि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, वरना जो हमारा मसाला है जल जाएगा। जो भी मैंने रेड चिली इसमें ऐड किए तो ऑयल थोड़ा गर्म हो तभी आप रेड चिली ऐड करें। और अभी देखिए हम इसमें करीब एक छोटा चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर, साथ ही आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। और मसालों को हम अच्छे से भून लेते हैं। मैंने इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं ऐड किए हैं, बस हमारे जो बेसिक मसाले होते हैं वही ऐड किए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे करीब चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला। ये ऑप्शनल है, लेकिन आप डालेंगे तो आपकी जो रेसिपी है बहुत ही अच्छी बनेगी। तो आप इसकी जगह किचन किंग मसाला या फिर आप कोई सब्ज़ी मसाला भी डाल सकते हैं या पाव भाजी मसाला भी आप डाल सकते हैं। तो जो भी मसाले आपको पसंद हैं इसमें डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे करीब एक कप पानी और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक इसमें और ऐड करूँगी, क्योंकि नमक ऐड किया है मैंने, लेकिन आप यहाँ पे नहीं ऐड करेंगे तो कुछ अधूरापन लगता है। तो थोड़ा सा नमक ऐड करें, ज़्यादा नहीं। और अब हम इसे दोबारा से ढक देंगे और ढक के हम इसे बॉयल आने तक पका लेते हैं। और देखिए बॉयल भी आ चुका है और अब हम इसको मिक्स करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप पानी बहुत ज़्यादा ना इसमें डालें, वरना जो आपकी ग्रेवी है पतली हो जाएगी। तो पानी आप अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी बॉल्स और यहाँ पे इनको हम मिक्स कर देंगे क्योंकि ग्रेवी अच्छे से इनके अंदर आ जानी चाहिए, तभी हमारी जो बॉल हैं सॉफ्ट होंगी। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे धनिया पत्ती और इसे हम दोबारा से ढक देंगे क्योंकि ये इसमें ग्रेवी में रहेंगी तभी ये सॉफ्ट होंगी। तो अब देखिए करीब एक मिनट बाद हम खोल के देखते हैं। तो देखिए सब्जी का कलर कितना प्यारा है और अब हम इसको मिक्स कर देंगे। तो अगर आपको तुरंत खाना है तो आप तुरंत खा सकते हैं, बट आप इन्हें ठंडा करके खाएंगे तो इसका जो टेस्ट है कई गुना बढ़ जाता है। तो यहाँ पे हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे हम ढक देंगे। ठंडा होने पर हम सर्व करेंगे, फिर आपको दिखाते हैं इसका टेक्सचर। तो देखिए अब इसे हम सर्व करेंगे तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना प्यारा है। sweet potato की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनके तैयार है। तो अब हम आपको कट करके भी दिखाते हैं। देखिए कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट लग रही है। और अगर आपने इस तरह से कभी बनाया है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर नहीं बनाया है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और इसे हम सर्व करेंगे मसाला लच्छा पराठा के साथ। देखिए इस तरह से अगर आपको लच्छा पराठा की रेसिपी चाहिए तो मुझे ज़रूर बताना, मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। और अब हम इसको इस तरह से इंजॉय करेंगे। फ्रेंड्स, आप इसे राइस के साथ, रोटी के साथ या फिर पराठे के साथ इंजॉय करिए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और एकदम यूनिक रेसिपी है। आपने इस तरह से कभी ट्राई नहीं की होगी तो एक बार ज़रूर बनाएं और मुझे बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स, जब आप प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। मैं आप लोगों के लिए नई नई रेसिपी लेकर आती हूँ, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आप चाहें तो आप इसके ऊपर क्रीम भी डाल सकते हैं। तो देखिए हमारी ये ड्राई बॉल्स हैं, तो इन्हें हम ऐसे ही खा सकते हैं चाय के साथ, आप चटनी के साथ इन्हें एंजॉय कीजिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं ये। तो आप sweet potato की kofta करी ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो आप लोग बनाइए, एंजॉय कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे कल एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.